दोस्तों गर आप एक Instagram यूजर सो Instagram को यूज करते हो तो ये वीडियो आप ही के लिए इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ काफी परसन को प्रॉब्लम आ रहे हैं Instagram Reels के अंदर के वो Reels की वीडियो को सेव नहीं कर पा रहे हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ के ये प्रॉब्लम आपके साथ में क्यों आ रहे हैं और इसको कैसे आप solve कर सकते हो काफी परसन के DMs and comments मुझे देखने को मिलते हैं जो की कहते हैं के भाई हम पहले Instagram के अंदर से ही Reels को share पर किलिक करके add to story करके वहां से Reels वीडियो को डाउनलोड किया करते थे अपनी gallery के अंदर लेकिन अभी वहाँ पर जो save का option है वो हमें show नहीं हो रहा है जैसे के यहां बराबर में screenshot आप देख सकते हो इसमें save का option है लेकिन अभी ये save का option Instagram के latest version के अंदर जब से update किया है Instagram को तब से ये save का option यहां पर show नहीं हो रहा है तो आज की इस video के अंदर मैं आपको बताऊंगा इसका solution क्या है किस तरह से आप save option को enable करके अपनी Reels वीडियो को download कर सकते हो तो वीडियो को skip करके नहीं देखना है आपको वीडियो को end तक देखना है वीडियो start करने से पहले अपने भाई का नाम जानने चे मेरे नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं शाहिद SS YouTube चैनल चैनल पर नहीं हो तो बैश चैनल को subscribe करके bell notification को all पर प्रेस कर लो के आने वाली मेरी वीडियो के update आपको मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं Instagram के अंदर जो हम जाकर के Reels वीडियो को देखा करते थे तो वहाँ पर कोई भी Reels अगर हमें पसंद आ जाया करती थी तो share पर क्लिक करते थे उसके बाद में add to story पर क्लिक करते थे और उस Reels की वीडियो को यहाँ पर हम इस तरह के option से save कर लिया करते थे यहाँ option आता था save का तो यहाँ से हम उसको save कर लिया करते थे लेकिन जबसे हमने Instagram की application को update किया है update करने के बाद में यह save option यहाँ से गया हो गया है अब मैं आपको पहले तो यह बता दूँ कि यह जो save option यहाँ से हटा क्यों है Instagram के latest version के अंदर इसको हटा दिया गया है काफी लोग के हट चुके हैं काफी लोग परिशान है इस बात को ले करके के बाई उनका save option नहीं आ रहा है वो reels को download नहीं कर पा रहे है तो guys अब मैं आपको बता देता हूँ कि यह save option के से आएगा किस तरह किसे यह यहाँ पर enable होगा तो उसके लिए आपको करना क्या होगा आपको instagram का old version download करके उसको use करना होगा उसी में आपको यह save option दिखाए देगा अगर आप latest version चला रहे हो तो latest version के अंदर आपको यह show नहीं होगा save का option क्योंकि latest version के अंदर से instagram ने इसको remove कर दिया है इसको हटा दिया है अगर आप इसका use करना चाहते हो तो उसके लिए आपको instagram का old version डाउनलोड करना होगा आपको जो है ना google से उसको download कर लेना है उसको install करना है उसमें id को login करना है और फिर आप जब reels को download करना चाहेंगे तो save वाला option आपको मिल जाएगा कोई दिक्कत आपको वहाँ पर नहीं आएगी तो इस एक तरीके से आप save वाले option को यहाँ पर enable कर सकते हो और reels वीडियो को download कर सकते हो और कोई दूसरा तरीका नहीं है इसको enable करने का और अपनी reels वीडियो को download करने का I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगएगा आपको पसंद आएगा तो इसको like करें शेर करें मेरे channel को subscribe करना ना भूलें तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में